ओम स्री गणिशाइनमा दोस्तों आप सभी को वेद पंडित का प्यार भरान मश्कार दोस्तों आप सभी दर्शों को हमारे चैनल समक्ति किस्पत में स्वागत है दोस्तों हम अपनी हर वीडियो में आपको ऐसे लाबकारी उपाय बताते हैं जिसे अगर आप इसमें जीवन मे अपनाते हैं तो इन उपाय से आपको लाब मिलेगा दोस्तों आज हम आपको बहुत ही खटीक उपाय बताने जा रहे हैं जिसको करने से आपके जीवन में खुशिया ही खुशिया होंगी और आपको धन दौलत की कभी भी कभी नहीं रहेगी दोस्तों आपको ये करना है कि आपके एक रुपे के ग्यारा सिक के लेने हैं, इन सिक्कों को आप गंगा जल में दो कर दो लें, और रात को सोते समय अपने तक्किये के निक्षे रख लें, ऐसा आप ग्यारा सिन तक करें, ग्यारा जिन के बाद आप इन सिक्कों को उठा लें, और गंगा जल से दो कर फिर एक महला ओम श्री महालक्षमिय नमा वजब करें और आरती करें सिख्य महालक्षमी जी के सामने ही रखे रहे दें अगले दिन सिख्य उठा लें और नौ कर्णियाओं को मा का नौ रूप मान कर एक एक रूपे का सिख्या दें हम आगे बढ़ें उससे पहले हमारा आपसे निवीजन है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और दोस्तों को शेयर करें जिससे कि अधिक सिक लोगों को हमारे बताए उपाई से लाब मिल सके और हमारी वीडियो को पूरा देखे जिससे हमारी बताई वी सब बाते आप पूरी तरीके से समझ सके अब हम अपने विशाय पर आगे बढ़ते हैं अब आप एक दूर्यन जटा वाला नारे लेने और एक चुन्डी लेने और नार्यन को चुन्डी में लपेट कर इसी माता जी के मंदिर में जाकर मा दुर्गा या मा लक्ष्मी जी के चड़नों में चड़ा दे और मा से पातना करें कि हे मा आप हमारे सारे कश्टों को दूर करें और हमारे घर में मा लक्ष्मी के रूप में इस्ताई रूप से वास करें और धन धाने की कभी भी कमी नहीं हो और हमसे या हमारे परिवार से कोई भी भूल चुक या गलती हो गई हो तो उसके लिए हमें शमा करें और सदा से हमारे घर और परवार पर अपने किर्पा शुर्टी बनाए रखे और दो सिक्के जो बचे हैं उन में से एंख सिक्का बार। के पास रखा रहने दे और दूसरा जिक्का आप या तो अपने पर्श में रखे या लाल कपड़े में लपेट कर तेजोरी में रख दे आपके तेजोरी रुपियों से हमिशा भरी रहेगी इस प्रकार की और अच्छी जानगारी के लिए आप हमारा चैनल चमक्ति किस पर दे तरी दाले भरी आनले वा